हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग लेके क्लास 10 के ncert पैटर्न पर हम लोग रसायन विज्ञान अर्थात केमिस्ट्री में हम लोग अगला चैप्टर को देखने वाले हैं, अम्ल क्षारक एवं लवण में हम लोग 30 वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखने वाले हैं। और ये 30 वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न ऐसे प्रश्न है जो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। अगर इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देख लेते हैं ना, तो बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में यहीं से देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। उससे पहले हमारे चैनल पर नए हैं ना, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस तरह का आपको जो है ना बेल आइकन मिलेगा, इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न। प्लीज वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखेगा, क्योंकि यहीं से आप लोग को यही 30 प्रश्न में से जो है ना आप लोग को मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न क्या करा है कि निम्नलिखित क्षारकों में कौन प्रबल क्षारक है। तो दोस्तों ये प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये प्रश्न आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा जा चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा जो प्रबल क्षारक होता है वो प्रबल क्षारक किसको कहेंगे? ऐसा क्षारक जो जल में पूर्णतः आयनित होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? प्रबल क्षारक कहते हैं। तो दोस्तों प्रबल क्षारक क्या क्या होते हैं? सोडियम हाइड्रोक्साइड होते हैं, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होते हैं। तो यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड के उदाहरण दिया हुआ है, तो यहाँ पे NaOH, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड अर्थात NaOH। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, इसको भी अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट। देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी गंध अम्लीय या क्षारकीय माध्यम में बदल जाती है, इन्हें कहते हैं। तो दोस्तों इन्हें हम लोग क्या कहते हैं? गंधीय सूचक कहते हैं। ये गंधीय सूचक क्या होते हैं? ये क्या करता है कि अम्लीय या क्षारकीय माध्यम में बदल देता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? गंधीय सूचक कहते हैं। गंधीय सूचक के क्या क्या उदाहरण होते हैं? प्याज हो गया, लौंग हो गया, ये सब जो होते हैं ना गंधीय सूचक के उदाहरण होते हैं, इन्हें भी आप लोग याद कीजिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा यहाँ पे तीसरा प्रश्न क्या कर रहा है कि सभी धातु कार्बोनेट एवं हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल के साथ अभिक्रिया करके बनाते हैं। तो दोस्तों जितने भी धातु जितने भी मेटल होते हैं ये कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल के साथ अभिक्रिया करके जो बनाते हैं ना वो क्या बनाते हुए आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है संगत लवण, बी में दिया हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड और सी में आपका दिया हुआ है जल और डी में आपका दिया हुआ है इनमें से सभी। तो दोस्तों संगत लवण, कार्बन डाइऑक्साइड और जल, ये क्या होते हैं कि धातु के जो कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट जो होता है ना ये अम्ल के साथ अभिक्रिया करके जो है ना ये बनाते हैं, यानी कि क्या क्या बनाते हैं? संगत लवण बनाते हैं, CO2 बनाते हैं और जल जो है बनाते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से सभी। और लास्ट में आप लोग कमेंट करके बताना कि ये ये तीस परसेंट में से आप लोगों को कितना परसेंट जो है ना पहले से याद था।
अब आइए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे चौथा प्रश्न, ये भी प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको भी ध्यानपूर्वक देखिएगा कि सभी अम्लों में पाया जाता है। तो दोस्तों जितने भी अम्ल होते हैं जैसे कि H two S O four हो गया, सल्फ्यूरिक अम्ल, एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हो गया, ये सब अम्ल जो होते हैं ना क्या होते हैं, इसमें क्या पाए जाते हैं, हाइड्रोजन पाए जाते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, हाइड्रोजन। और ये देखिए ये अम्ल जो है ना, ये अम्ल शब्द की जो उत्पत्ति हुआ है, अम्ल शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द किससे हुआ है, एसिडस से हुआ है, एसिडस, इसे आप लोग याद रखिएगा। अम्ल शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द एसिडस से हुआ है और अम्ल का जो स्वाद होता है फ्रेंड्स क्या होता है, खट्टा होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, पांचवा प्रश्न को देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि हाइड्रोजन युक्त सभी यौगिक होते हैं। तो दोस्तों हाइड्रोजन युक्त यानी कि जिसमें हाइड्रोजन होते हैं सभी कंपाउंड जो होते हैं वह क्या होते हैं, एसिडस होते हैं, यानी कि अम्लीय होते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अम्लीय। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो देखिए अम्ल जो होता है ना अपने जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं और जो धातु के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अम्ल अम्ल जो होता है अपने जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं यानी कि H प्लस आयन देते हैं और ये अम्ल जो होता है ना धातु से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, छठा प्रश्न को देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण भी प्रश्न है कि जल में घुलनशील क्षारक के बारे में क्या सत्य है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में दिया हुआ है इन्हें क्षार कहते हैं, बी में दिया हुआ है स्वाद कड़वा होता है और सी में आपका दिया हुआ प्रकृति संक्षारक होती है। दोस्तों जल में घुलनशील क्षारक जो होते हैं इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, क्षार कहते हैं और क्षार का स्वाद क्या होता है, कड़वा होता है और क्षार जो होता है ना प्रकृति क्षारक होती है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना, ये ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इनमें सभी ये तीनों बात क्या है, सत्य है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, काफी महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न, इसको भी अच्छी तरह से याद रखिएगा कि किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान होता है। तो दोस्तों इससे आप लोग ट्रिक के थ्रू याद रखिएगा, उदासीन विलयन का जो पीएच मान होता है ना सात होता है और सात से अधिक जो भी विलयन के पीएच का मान होता है वो क्या होता है, क्षारकीय होता है। जैसे कि आठ हो गया, नौ हो गया, दस हो गया, ये सब अगर पीएच का मान आ जाए ना तो क्या होगा, क्षारकीय होगा। और सात से कम, सात से कम जो भी विलयन के पीएच का मान होता है वो आपका क्या होता है, अम्लीय होता है। जैसे कि पांच हो गया, चार हो गया, ये सब जो होते हैं ना वो क्या होते हैं, अम्लीय माध्यम जो है प्रदर्शित करते हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। सात से अधिक आपका क्षारकीय हो गया और सात जो होता है वो उदासीन विलयन के पीएच का मान होता है और सात से कम जो होता है वो आपका क्या होता है, अम्लीय होता है। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन क्या करा है कि किसी भी उदासीन विलयन का पीएच का मान कितना होता है, सात होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सात। ये प्रश्न काफी बार आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा क्या करा है कि, कि निम्नांकित में से कौन लवण है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को चार ऑप्शंस दिया हुआ है और इन्हीं चार ऑप्शंस में से एक जो होगा ना लवण होगा। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए में दिया हुआ एच सी एल। आप लोग को बता देते जो जितने भी लवण होते हैं, जितने भी सामान्य लवण होते हैं उसमें H अणु सम्मिलित नहीं होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में दिया हुआ एच सी एल, तो यहाँ पे H है ना, हाइड्रोजन है ना, तो यह एक प्रकार का लवण नहीं होगा क्योंकि लवण जो होते हैं उसमें H अणु सम्मिलित नहीं होता है।
यह HCl यह एक प्रकार का अम्ल होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। बी में दिया हुआ है NaOH, तो यहाँ पे हाइड्रोजन है ना, तो यहाँ पे H अणु सम्मिलित है, यह एक प्रकार का प्रबल क्षारक है, यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड। और सी में आपका दिया हुआ है K2SO4, कहने का अर्थ है ये K2SO4 में H अणु सम्मिलित है, नहीं है, तो यह एक प्रकार का क्या है, लवण है। तो पोटेशियम सल्फेट यह एक प्रकार का क्या होते हैं, लवण होते हैं। और भी लवण के उदाहरण हो गया KCl हो गया, KCl भी एक प्रकार का लवण है। इनके अलावे NaCl भी एक प्रकार का लवण है। इनके अलावे आपका हो गया FeSO4, यह भी एक प्रकार का लवण है। इनके अलावे और भी बहुत सारा हो गया, FeCl2 हो गया, ये सब सारा का सारा क्या होता है, लवण के उदाहरण होंगे, क्योंकि इसमें H अणु सम्मिलित नहीं है। इनके अलावा अगर हम लोग ऑप्शन डी को चेक कर लेते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है NH4OH, तो यहाँ पे देखिए H अणु सम्मिलित है, यहाँ पे भी H अणु सम्मिलित है, यह एक प्रकार का लवण होगा, नहीं होगा। तो लवण जितने भी होते हैं उसमें क्या होते हैं, H अणु सम्मिलित नहीं होता, इसे भी आप लोग याद रखिएगा इस ट्रिक से। अब चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, ये भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि किसी लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है, ये भी प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट। दोस्तों आप लोग जो है ना गर्म लोहा ले लीजिएगा, उसमें जो है ना आप लोग क्या कीजिएगा, जलवाष्प डालेगा, जल डालिएगा तो कौन सा यौगिक बनता है आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों उस समय जो यौगिक का निर्माण होता है, उस समय जो कंपाउंड का निर्माण होता है ना, Fe3O4 compound का निर्माण होता है, यानी कि जिसे हम लोग क्या कहते हैं, आयरन ऑक्साइड कहते हैं, Fe3O4। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर है, इसे आप लोग याद रखिएगा। और लास्ट में आप लोग कमेंट करके बताना कि ये तीस प्रश्न में से आप लोगों को कितना प्रश्न जो है ना पहले से याद था। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे दसवां प्रश्न। ये प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि ये प्रश्न जो है ना बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा जा चुका है। देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि हमारे शरीर में पीएच कितने परास के बीच कार्य करता है। तो दोस्तों हमारे शरीर में जो पीएच जो कार्य करता है ना वो 7.0 से लेकर 7.8 के बीच में जो है ना कार्य करता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, 7.0 से लेकर 7.8। और अच्छी सेहत के लिए जो है ना शरीर में पीएच का जो स्तर होना चाहिए वह स्थिर रहना चाहिए। और दोस्तों पीएच लेवल को सामान्य रखने के लिए एल्कलाइन डाइट यानी कि क्षारीय आहार लेना बहुत जरूरी है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। ये प्रश्न देखिएगा, ये भी प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिएगा कि धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र है, तो दोस्तों जिसे हम लोग कहते हैं धोवन सोडा। तो दोस्तों धोवन सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका क्या होता है, N A two C O three ten H two होता है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, N A two C O three ten H two. कहने का अर्थ है सोडियम कार्बोनेट। दोस्तों धोने का सोडा में रवाकरण के जो होते हैं ना टेन अणु होते हैं, कितने अणु होते हैं, टेन अणु जल होते हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे बेकिंग सोडा का केमिकल नेम आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों बेकिंग सोडा का जो रासायनिक नाम होता है ना वो आपका क्या होता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, sodium hydrogen carbonate. Baking soda का रासायनिक नाम क्या होता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। और इनका जो सूत्र होता है ना इससे भी आप लोग याद रखिएगा, N A S C O three होता है। क्या होता है, N A S C O three, ये जो होता है ना बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र होता है।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। देखिए कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है। तो दोस्तों अभी आप लोगों को जस्ट बताया है कि बेकिंग सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका क्या होता है, NaCO3 होता है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा NaHCO3, यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि जल की अस्थायी कठोरता को हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों जल की अस्थायी की कठोरता को हटाने के लिए हम लोग जो है ना धोवन सोडा का उपयोग करते हैं, यानी कि धोने वाला सोडा का उपयोग करते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर है, धोने का सोडा। और ये धोने का सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका क्या होता है, NaCO3 10H2 होता है। NaCO3 ये जो होता है ना क्या होता है, धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र होता है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, काफी महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है, इसको भी ध्यानपूर्वक देखिएगा कि सोडा अम्ल अग्निशामक में किसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों सोडा अम्ल अग्निशामक में जो हम लोग उपयोग करते हैं ना वो किसका उपयोग करते हैं, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग करते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, इसे आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि सल्फेट अर्धहाइड्रेट या हेमिट्राइड्रेट का अन्य नाम है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को बतलाना है जो सल्फेट अर्धहाइड्रेट या फिर इसका दूसरा नाम होता है हेमिट्राइड्रेट का जो दूसरा नाम होता है वो आपको क्या क्या होता है वो आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस। और ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका क्या होता है, देखिए यहाँ पे प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक सूत्र होता है ना CaSO4 half H two होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। ये आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र होता है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या है। तो दोस्तों बेकिंग पाउडर का जो अनुसूत्र होता है ना वो आपका क्या होता है, NaSCO3 होता है, यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। और ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो होता है ना बेकिंग सोडा होता है, जिसे हम लोग खाने वाला सोडा कहते हैं। और इसका साधारण नाम जो होता है ना क्या होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, ये भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है और बहुत बार आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है। तो दोस्तों यहाँ पे विजातीय यौगिक कौन है उसी को आप लोग को पहचाना है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ चूना पत्थर, बी में खड़िया और सी में आपका दिया हुआ संगमरमर और डी में आपका दिया हुआ प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो दोस्तों यहाँ पे जो विजातीय यौगिक होगा ना क्या होगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस होगा। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस। और देखिए ये विजातीय यौगिक क्या होते हैं, ये विजातीय यौगिक जो होते हैं ना विभिन्न पदार्थों से मिलकर बना बनता है विजातीय यौगिक।
अब आइए दोस्तों देख लेते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। अभी तो वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि निम्नलिखित में सेहत का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है। दोस्तों यहाँ पे जो है ना सेहत का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी में दिया हुआ है तेरह। दोस्तों ये तेरह जो होता है ना सेहत का क्षारक विलयन का मान देता है। ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर है। अब आइए फ्रेंड्स देख लेते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, यह भी प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिएगा कि निम्नलिखित अम्लों में से कौन प्रबल अम्ल है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रबल अम्ल आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों प्रबल अम्ल क्या होते हैं? प्रबल अम्ल ऐसा अम्ल जो जल में पूर्णतः आयनित होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? प्रबल अम्ल कहते हैं। प्रबल अम्ल के क्या क्या उदाहरण होते हैं? एच टू एस ओ फोर हो गया आपका, H two S O four जिसे हम लोग क्या कहते हैं? सल्फ्यूरिक अम्ल कहते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल। देखिए ये आपका प्रबल अम्ल हो गया। और भी प्रबल अम्ल के उदाहरण होते हैं जैसे कि एच सी एल हो गया, इसे अम्ल नाइट्रिक अम्ल हो गया जिसे हम लोग क्या कहते हैं? एच एन ओ थ्री कहते हैं। इसे आप लोग याद रखिएगा। ये सारा का सारा अम्ल जो होते हैं ना प्रबल अम्ल होते हैं। और यहाँ पे ये सभी अम्ल में से एक एग्जाम्पल दिया हुआ है सल्फ्यूरिक अम्ल। और सल्फ्यूरिक अम्ल का जो अनुसूत्र होता है क्या होता है? एच टू एस ओ फोर होता है। और एच सी एल क्या होते हैं? ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होते हैं। और एच एन ओ थ्री ये एक नाइट्रिक अम्ल का सूत्र होता है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा कि लैक्टिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, यानी कि लैक्टिक अम्ल जो है ना किसमें पाए जाते हैं। तो दोस्तों लैक्टिक अम्ल जो है ना दही में पाए जाते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा दही। और इसी लैक्टिक अम्ल के कारण जो है ना दूध जो है दही में परिवर्तन हो जाते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, ये भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, इसको भी ध्यानपूर्वक देखिएगा कि चींटी के डंक और नेटल के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो दोस्तों चींटी का जो डंक होता है और नेटल का जो डंक होता है ना इसमें मेथनोइक अम्ल पाया जाता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। और देखिए लैक्टिक अम्ल जो है ना किसमें पाया जाता है? दही में पाए जाते हैं, ठीक है। लैक्टिक अम्ल किसमें पाए जाते हैं? दही में पाए जाते हैं। और ये सिट्रिक अम्ल किसमें पाए जाते हैं? नींबू, संतरा, मौसमी, ये सब चीज में क्या पाए जाते हैं? सिट्रिक अम्ल पाए जाते हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा ये भी प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है कि दांतों का क्षय कब प्रारंभ होता है। तो दोस्तों दांतों का क्षय जो कब प्रारंभ होता है? जब मुंह का पीएच मान 5.5 से कम हो जाता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मुंह का पीएच मान 5.5 से कम होने पर। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा क्या करा है कि हमारे पेट यानी कि जिसे हम लोग क्या कहते हैं उदर कहते हैं या अमाशय कहते हैं, हमारे पेट उदर से कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है। दोस्तों हमारे पेट यानी कि अमाशय में जो है ना कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। और ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का जो अनुसूत्र होता है क्या होता है? एच सी एल होता है।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है क्या करा है कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन की अभिक्रिया से उत्पन्न लवण को क्या कहते हैं? दोस्तों जब भी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन आपस में रिएक्शंस करता है और इससे जो उत्पन्न लवण होता है ना, ये लवण का नाम क्या होता है? सोडियम क्लोराइड होता है। क्या होता है? सोडियम क्लोराइड, यानी कि NaCl। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा NaCl। और ये NaCl एक प्रकार का क्या होता है? लवण होता है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में कौन क्षारक नहीं है। तो दोस्तों क्षारक कौन नहीं है वही आप लोग को बतलाना है। पहले देख लेते हैं कि क्षारक कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ के ओ एच एक प्रकार का क्षारक है, और सी में आपका दिया हुआ A L O H whole three, यह भी एक प्रकार का क्षारक है। और आपका ऑप्शन बी में एन ए सी एल दिया हुआ, यह एक प्रकार का क्या है? लवण है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा एन ए सी एल, यह एक प्रकार का क्या है? क्षारक नहीं है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, यह भी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि पीएच में पी सूचक है। तो दोस्तों यहाँ पे पीएच जो है ना, इसमें आप लोग को बतलाना ये पी का मतलब क्या होता है। दोस्तों ये पी का मतलब जो होता है ना क्या होता है? पोटेंज होता है। क्या होता है? पोटेंज, जिसे हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? पुषांश कहते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पुषांश। और देखिए ये एच का मतलब जो होता है, एच का मतलब क्या होता है? हाइड्रोजन होता है। इसे आप लोग याद रखिएगा। आपकी मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा जा सकता है कि ये पीएच में जो है ना एच क्या है। तो दोस्तों एच का मतलब क्या होता है? हाइड्रोजन होता है। और ये पी का मतलब क्या होता है? पोटेंज होता है, जिसे हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? पुषांश कहते हैं। इसे आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, देखिएगा ध्यानपूर्वक कि एसिटिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में से कौन है। तो दोस्तों यानी कि एसिटिक अम्ल जो है ना किसमें पाए जाते हैं? तो दोस्तों एसिटिक अम्ल जो है ना सिरका में क्या पाए जाते हैं? एसिटिक अम्ल पाए जाते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सिरका। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, देखिएगा फ्रेंड्स अभी तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और हमारे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि सिट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है। तो दोस्तों यानी कि सिट्रिक अम्ल जो है ना किसमें पाए जाते हैं? दोस्तों सिट्रिक अम्ल जो है ना संतरा और नींबू में सिट्रिक अम्ल पाए जाते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, संतरा और नींबू में कौन सा अम्ल पाए जाते हैं? सिट्रिक अम्ल पाए जाते हैं। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं लास्ट और अंतिम प्रश्न, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि टार्टरिक अम्ल इनमें से किसमें पाया जाता है? दोस्तों टार्टरिक अम्ल जो है ना किसमें पाया जाता है? इमली में पाया जाता है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इमली। ये इमली में कौन सा अम्ल पाए जाते हैं? टार्टरिक अम्ल पाए जाते हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का होमवर्क प्रश्न क्या करा है कि जंग लगने पर धातु का भार पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो दोस्तों जब भी जंग लगता है किसी भी मेटल पर तो धातु का भार पर जो है ना क्या प्रभाव पड़ता है ये आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में दिया हुआ बढ़ता है और बी में दिया हुआ घटता है और आपका सी में दिया हुआ अपरिवर्तित रहता है और डी में आपका दिया हुआ है कोई नहीं। तो दोस्तों जब भी जंग लगता है किसी भी मेटल पर तो धातु का भार पर जो है ना क्या प्रभाव पड़ता है वही आप लोग को बतलाना है। इसका आंसर जो है ना आप लोग को सटीक बताना है, क्योंकि यह क्वेश्चन जो है ना पहले आप लोग को बता चुके हैं, इसीलिए इसका आंसर सटीक बताइए। तो जल्दी से जाइए फटाफट इसका आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
अब आइए फ्रेंड्स देख लेते हैं यहाँ पे अभी तो वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और आपका जितना भी साथ है 2022 में मैट्रिक और परीक्षा देने वाले हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखने के लिए थैंक यू। फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे, आज के लिए इतना ही।